हेलो, कैसे है, सब ठीक है ना सब स्वस्तर हैं मस्तर हैं तो बहुत दिनों से ना फ्रीजर में मलाही रखा हुआ था, मैं भ्यान नहीं दी, गर्मी भी बहुत है पेर में भी बहुत जहादा दरब तो खड़ा नहीं हुआ जाता देन अभी सोची, चलो आज निकाल देती हूं इसको न欸 बने रहे एगा में दिखा रहे आपको तो यह देखिए इसको न कंशाओ यह मालाय निकाल के रखे हुए थे बरतन में, और फ्रीजर में रखे थे। जब भर गया था तो फ्रीजर में रखे छोड़ दिये थे। फिर इसमें भी रखे थे।貝ार जादा आए जादा मैं इस लिए, अब दोनों से निकाल लिए, दोनों से मिखाल के इस Rudolph । आण से तो आण से कर यह द को मैं ना आपको बताना चाहती है मैंने क्या कि ना पूरा आइस थोड़ा सा सुभे निकाल दी थी लेकिन फिर भी पूरा नहीं हो गया था तो मैं हाथ से लेकि उसको ना ऐसे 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 कर दी तो मेहनत तो होता है है देखिए हाथ से जल्दी हो जाता है उससे उससे भी होता है देखिए हाथ तो दुख जाता है लेकिन छोड़ रहा है देखिए छोड़ रहा है देखिए है मैं चाहती हूं कि एदम लुई जैसा हो जाता है ना एकदम पानी अलग मक्षन अलग ऐसे हो जाए हाथ दुख रहा है हाथ दुख जाता है हर चीज मेहनत का ही है फिर भी दखिए निकल रहा है पानी दिखिए निकल रहा है हां हां और एक दो बार ऐसे एसे करेंगे तो तो है हो जाएगा यह देखिए इसका पानी निकल गया और इधर हो गया इसको मैं अब गरम कर रही हूँ है अब इसको ऐसे चलाने से ना पूरा जो गोल-गोल हो गया था ना वह अभी सपतला हो गया यह देखिए इसको बीच-बीच में चलाएंगे जिससे लगेगा नहीं निचे इसका पानी यह निकल गया देखिए इसका भी मैं कभी-कभी वो बना ले थी उपनीर इसको गरम करने के लिए चरहादूंगी और इसके अंदर में निम्बू काटके डालूंगे देखिए जो इसका पानी निकला था ना इसमें मैंने निम्बू निचोड़ दिया निम्बू निम्बू निचोड़ने से एक देखिए जो पानी इसका पनीर निकल गया देखिए पनीर निकल गया तो यह दो फैदा वो गया इसका पानी भी वेस्ट नहीं फेके हम हम ऐसे ही करते हैं अब इसको बंद कर देंगे अब यह पानी को ठंडा तोर असा हो जाएगा तो छान और यहां पर घी बन रहा है कि इसको भी थोड़ा तेज कभी तेज कभी कम तेज करने से फेकने लगता है ते इसको ना तेज करते तो चलाते रहते हैं कि फिर थरा कम कर देते हैं दीजिर होते रहेगा और पनीर हो गया देखिए पनीर अब इसको च्छाम देती हो आगे देखे पनीर निकल गया इसमें ना पानी डालते हैं दोने के लिए निम्बू डाले ना दो उसका खटा पन निकल जाएगा कि देखिए कितना कितना सारा निकल गया पनीर देखिए अब इसको हम दबा के रख देंगे पनीर हो गया और एक घी बन रहा है इसको भी बिच बिच में चलाते रहते हैं कि देखिए दबा के रख दी हूँ पनीर को कि यह देखिए पनीर हो गया है कि इसको इसको दबा दिया इससे और यह घी भी बन रहा है गी इसमें से घी छोड़ेगा प्रोसेस इसका चल रहा है अब भी निकलने का है है अरे पनीर भी होई गया इसको हटा देती हुए अधोगया इसको हटा देती हुए अधर देखिए पनीर बन गया इतना घी का घी और पनीर का पनीर घी और पनीर दोनों बन गया देखे घी अब टाइम तो थोड़ा लगता है इसमें आटा उटा डाल के करते हैं लेकिन मैं तो ऐसे ही करती हूँ कि चलिए बैठते हैं तब तक होते रहेगा तो यह देखिए इसमें से मैं च्छान ली च्छानते हुए आपको नहीं दिखा पाई यह देखिए इतना घी हो गया है तो आप लोग भी घर में घीव निकालिये घर का निकाला हुआ घी बहुत अच्छा होता है मेहनत तो बहुत ओता है लेकिन अच्छा होता है चलिए तो इसके लिए लाइक सीयर सब्सक्राइब तो बनता है भाई अगले वे लोग में मिलेंगे फिर कुछ दिखाएंगे